फेमस टीवी सीरियल अनुपमा की कहानी में फाइनली रोमिल ने अनुपमा के सामने अपनी गलती एक्सेप्ट कर ली है फाइनली रोमिल ने अनुपमा को बता दिया है कि पाखी को उसने किड्नाप किया था अधिक से बदला लेने के लिए लेकिन अब जो कुछ भी हुआ है उसकी वजह से वो काफी ज्यादा दुखी है अनुपमा को पता चल गया है कि पाखी की केड्नैपिंग तो हुई थी रोमिन नहीं की थी लेकिन अब पाखी सच में भाग चुकी है और अब शो के आगे आने वाले एपिसोड में आप पाखी को असली गुंदों के चक्कर में पढ़ते हुए देखने वाले हैं शो के आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे धेर सारा हाई वोल्टेज जामा जहां पर स्टीवी सीरियल अनुपमा में पाखी रोमिल के दोस्त के घर से भागती हुई पहुँच जाएगी एक अंजान जगह पर जहां पाखी को मॉलिस्ट करने की कोशिश कुछ गुंदे करने वाले हैं जी हाँ इतनी आसानी से पाखी अपने परिवार तक नहीं पहुँचेगी इतनी आसानी से पाखी का मिलन उसके अपने परिवार के लोगों से नहीं होगा शो के आगे आने वाले एपिसोद में आप देखेंगे हाई बोलते इस ड्रामा जहां पर पाखी पूरी तरह से गुंडों के संगुल में फस जाएगी और ये गुंडे पाखी को मॉलस्ट करने की कोशिश करेंगे अब आगे कहानी में क्या नया मोड आता है इस मुश्कल से पाखी को कौन बचाता है अपनी मा से पाखी कब तक मिल पाती है देखना होगा